हेलो दोस्तों, आज हम व्रत के लिए एक और रेसिपी लेकर आए हैं, वो है समा के चावल के पुलाव की रेसिपी। ये खाने में जितना ज़्यादा टेस्टी लगता है, बनाने में उतना ही आसान होता है। दोस्तों, वीडियो को फुल वॉच कीजिए और पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। नमस्ते दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल Nikki's Cooking Corner में। तो चलिए इसे फटाफट बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए समा के चावल। समा का चावल हम यहाँ पर डेढ़ कप ले रहे हैं। आपको जितनी क्वांटिटी में इसका पुलाव बनाना है उतना बना सकते हैं। वैसे एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसका पुलाव बनाने पर ये काफ़ी फैलता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें चावल को धोना है। दोस्तों, ये समा का चावल थोड़ा सा हम रोशनी कम करके आपको दिखा रहे हैं। ये एकदम छोटे-छोटे दाने होते हैं इसके और एकदम मोटा-मोटा होता है। इसे व्रत में खाया जाता है। अगर आपके पास ये समा के चावल ना मिलते हों और तिन्नी का चावल मिलता हो तो उसका भी आप पुलाव बना सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। उसका वीडियो हम पहले ही डाल चुके हैं, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो चावल को दो तीन पानी हम धो लिए हैं। अब धोने के बाद चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर एक कढ़ाई रख देंगे। कढ़ाई जब गर्म हो जाए तब इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। घी मेल्ट हो जाने के बाद इसमें एक कटोरी मूंगफली डालेंगे। मूंगफली का दाना डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। इस पुलाव में मूंगफली का स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपको पसंद हो तो आप ज़रूर डालिएगा और इसे बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो मूंगफली को मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। व्रत की और भी रेसिपी देखने के लिए एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वहां से आपको बहुत सारी लिंक मिल जाएंगी व्रत की रेसिपी की। तो ये देखिए मूंगफली भुन गया है। तो अब हम यहीं पर इसमें डाल देंगे ये काजू। काजू को बीच से हम कट लगा लिए हैं जिससे कि ये बिल्कुल फ्रेश हो जाए और चावल में अच्छा भी लगेगा। तो मूंगफली जब पाँच मिनट रोस्ट हो गया है उसके बाद हम काजू डाले हैं और काजू को डालकर दो मिनट तक रोस्ट कर लिए हैं। रोस्ट होने के बाद दोनों को एक प्लेट में निकालकर साइड में रख देंगे। अब इसी कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे और ध्यान रखें कि यहाँ पर कढ़ाई गरम है तो इसका फ्लेम आप एकदम लो कर दें।
और इसमें सबसे पहले डालेंगे एक चम्मच जीरा। जीरा डालकर इसे चटकने देंगे। जब जीरा हल्का सा चटकने लगे तब इसमें डाल देंगे ये आठ दस काली मिर्च, ये है चार लौंग और इसके साथ डालते हैं एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और ये है दो छोटी इलायची। इलायची को तोड़ दीजिए ताकि उसका फ्लेवर अच्छे से चावल में आ जाएगा। इसके बाद इसमें डाल देंगे ये हरी मिर्च। दो मिर्च हम ले लिए हैं, एक खड़ा है कट कर लिए हैं बीच से और एक बारीक काट कर ले लिए हैं। अब बराबर चलाते हुए कुछ सेकेंड तक सबको रोस्ट कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हम डाल देते हैं लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा लिए हैं जिसे हम कद्दूकस कर लिए थे। तो अदरक से बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा, तो आप इसे ज़रूर डालें। और हाँ, अदरक चूँकि कद्दूकस किया हुआ है तो वो अक्सर तले में चिपकने लगता है भूनते टाइम, तो जिससे आप चलाइए वो अच्छे से तले से होते हुए चलाइए। और अदरक भी कुछ सेकंड तक भून गया है तो इसमें हम डाल देंगे करी पत्ता और आठ दस लगभग करी पत्ता डाल दिए हैं, एक तेज पत्ता डाले हैं और इसी के साथ इसमें डाल देंगे दो टमाटर जिसका बीज हम निकाल दिए हैं। अभी इसमें घी थोड़ा कम लग रहा है तो हम इसमें आधी छोटी चम्मच घी डाल देते हैं। उसके बाद इसे रोस्ट करेंगे। इसमें आलू ज़रूर डालिए। टमाटर के पहले अगर आपको कच्चा आलू डालना है तो यहीं पर डाल दीजिए और जब आलू का कलर गोल्डन में आ जाए तब आप यहीं पर टमाटर डाल दीजिए या फिर गाजर आपको पसंद हो तो गाजर भी डाल सकते हैं। अभी हमें गाजर मार्केट में मिला ही नहीं, इसीलिए हम नहीं डाले हैं। और इन सारी सब्जियों को दो तीन मिनट तक अच्छे से भून लें। भूनने के बाद इसमें डाल देंगे ये धोया हुआ चावल। चावल डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम को यहीं पर तेज कर देंगे। इसे अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम डाल देते हैं सेंधा नमक। यहाँ पर लगभग दो छोटे चम्मच हम इसमें सेंधा नमक डाल रहे हैं। दोस्तों, अगर आप ये pulav खाना चाहते हैं और सेंधा नमक भी नहीं खाना चाहते तो कोई बात नहीं, आप इस सेंधा नमक की जगह पर आधी छोटी चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं। तो अब इसमें डालेंगे पानी। तो जिस कप से हम चावल नाप कर लिए थे डेढ़ कप, उसी कप से हम इसमें तीन कप पानी डाल रहे हैं। वैसे तो हम घर पे बनाते हैं तो नापने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पर कैमरे पर अगर नाप के दिखा रहे हैं तो ये थोड़ा सा ड्राई सा हो गया है। तो आप कोशिश कीजिए कि अगर एक कप चावल बना रहे हों तो उसमें सवा कप पानी डालिए और डेढ़ कप अगर चावल बना रहे हों तो उसमें साढ़े तीन कप पानी डालिए, तब आपका परफेक्ट मेजरमेंट होगा। तो ये देखिए, पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे।
मिलाने के बाद फ्लेम को तेज करेंगे और इसे ढक देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। तो अब पूरे पाँच से सात मिनट हो गए हैं और हम बीच में दो तीन मिनट के बाद फ्लेम को थोड़ा सा कम कर दिए थे। तो ये आप देख सकते हैं कि इसमें पानी की मात्रा थोड़ा रह गया है और ये चावल लगभग होने को है, तो इसे एक बार चला देंगे। चलाने के बाद फ्लेम को एकदम लो कर देंगे, उसके बाद इसे कवर लगा देंगे। इसे लो फ्लेम पर पकते हुए पूरे दस मिनट हो गए हैं, लेकिन फिर भी हम इसे नहीं ओपन करेंगे क्योंकि ओपन करने से जो इसका स्टीम है वो बाहर निकल जाएगा और ये चावल थोड़ा सा कच्चा ही रह जाएगा। इसलिए हम इसे साइड में रख देते हैं गैस पर से हटा के। तो यहाँ पर हम उबले हुए आलू रखे थे इसमें डालने के लिए, उसे हम डालना भूल गए हैं। तो यहाँ पर एक और कढ़ाई रख देते हैं गैस पर, उसमें ज़रा सा घी डालेंगे और ये बॉयल किया हुआ आलू इसमें डालकर भून लेंगे। हमारे पास ये पहले से बॉयल्ड आलू था इसलिए हम इसमें डाल रहे हैं। अगर आप इसे बना रहे हैं तो आप इसमें कच्चा आलू डालकर जैसा कि पहले हम बताए थे वैसे ही भून लीजिए, क्योंकि जब चावल पकेगा तो आलू अच्छे से उसमें पक जाएगा। तो ये देखिए आलू को हम अच्छे से पाँच मिनट तक रोस्ट कर लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक, क्योंकि अगर ऐसे ही आप छोड़ देंगे तो आलू में नमक का टेस्ट नहीं आएगा। तो इसमें सेंधा नमक डालने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और चलिए अब हम इस pulav को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए पूरे पंद्रह बीस मिनट हो गए हैं इसे छोड़े, तो ये थोड़ा सा जमने जैसा हो गया है, पर इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए अब इस pulav में बाकी की जो चीज़ें बची हैं उसे डाल देते हैं। तो यहाँ पर ये भुने हुए आलू डाल दिए हैं, उसके बाद एक नींबू का रस डाले हैं और ये है जो मूंगफली और काजू भून कर रखे थे इसे डाल देंगे और साथ में डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती। तो चलिए अब इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि ये pulav देखने में ही बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है और सच बताएं तो ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। तो फ्रेंड्स आप भी इसे navratri व्रत में बनाइए या कोई भी उपवास करिए जो सेंधा नमक वाला हो तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये pulav की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की टेम्पटिंग और इजी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो में नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.